तो कैसे हैं आप लोग? नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक आपका ABHISHEK Tutorial पर स्वागत करता हूं। स्क्रूटनी परिणाम आपका जारी हो चुका है। मैंने सबसे पहले पूरे यूट्यूब पे सबसे पहले मैंने ये न्यूज़ दिखाया और बाकी लोग जस्ट मेरे वीडियो को कॉपी करना शुरू कर दिए हैं, लेकिन सच किसी ने नहीं दिखाया। सब दिखाया स्क्रूटनी का परिणाम जारी हो गए, जारी हो गए, जारी हो गए। यहाँ पर मैं बिल्कुल आपको सच दिखाने जा रहा हूँ। स्क्रूटनी परिणाम जारी तो हो गए हैं, लेकिन क्या सभी का रिजल्ट एक ही दिन आ गया है? तो इसका जवाब है नहीं। अभी भी बहुत लोगों का रिजल्ट आना बाकी है। इस वीडियो का मैं पूरा लास्ट देखिएगा, पूरा डिटेल बताने जा रहा हूं। जिनके मार्क्स नहीं बढ़े हैं, नहीं घटे हैं, वो घबराए नहीं, उनके मार्क्स अभी बढ़ेंगे, क्योंकि अभी रिजल्ट आना बाकी है। ये तो सिर्फ ट्रेलर है, ठीक है। पूरा वीडियो देखिएगा कि आज से आपको करना क्या है, आज से डेली आपका चेक करना है अपना मार्क्स, ठीक है। और ये बिल्कुल ये न्यूज़ ही मैं सबसे पहले दे रहा हूँ, देखना कल पूरे पूरे यूट्यूब वाले फिर मेरी न्यूज़ की कॉपी करना शुरू करेंगे। स्क्रूटनी परिणाम जो होगा 29 जून से 10 जुलाई तक डेली रूप में आएगा, ठीक है। आज से शुरू हो गया आना। सबसे पहले मैंने दिया, बहुत लोग इस पर ये कमेंट किए कि फेक है, पगला है, क्या है, लेकिन देखो अभी सभी यूट्यूबर्स ने इस वीडियो को पूरे कॉपी करके दिखाना शुरू कर दिया गया है। तो यहाँ पे लेकिन बड़ी update मैं ये दे रहा हूँ कि 29 जून से 30 जुलाई तक, ये भी किसी ने नहीं बताया है, आज से लेकर बिल्कुल 30 जुलाई तक आपका रिजल्ट आता रहेगा डेली डेली बेसिस पे। तो यहाँ पे वीडियो को जल्दी से लाइक कर दो और जल्दी शेयर करो, चैनल को subscribe करो बिल्कुल पहली बार हो तुम। और ये सबसे बड़ी खबर, तो सबसे पहले जिनके मार्क्स बढ़े हैं उनका भी कुछ कमेंट यहाँ पे दिखा देता हूँ मैं। मेरे ट्वेल्व मार्क्स बढ़े हैं, ये नूर मोहम्मद साहब कह रहे हैं, इनके मैथमेटिक्स में, ठीक है, मार्क्स बढ़े हैं, बारह नंबर जो है वो मैथमेटिक्स में बढ़े हैं, फिजिक्स में नाइन नंबर बढ़े हैं और हिंदी में उन्नीस नंबर बढ़ा है। टोटल नंबर इनका फोर्टी मार्क्स बढ़ा है। जी हाँ, फोर्टी। लोग कह रहे थे दस बढ़ेगा, बारह बढ़ेगा, ठीक है। मैंने यहाँ तो बताया था कि किसी किसी के मार्क्स दस से ऊपर भी बढ़े हैं। अगर आप मेरे रेगुलर वीडियो देखते होगे तो मैं लगातार ये डेली का update डाल रहा था, तो लोग बोल रहे थे सर कौन सा न्यूज़पेपर से लाए हैं, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए फोर्टी नंबर इनका बढ़ा है, जो कि दस नंबर से कहीं अधिक है, और जिनका नहीं बढ़ा है वो भी मायूस ना हो, ठीक है। पहले इनका चार सौ तीन नंबर था, ये खुद बहुत ज़्यादा नंबर से लीड कर रहे थे, एट्टी परसेंट नंबर था, जो कि अब करीब करीब नाइन्टी परसेंट पे पहुंच गया है, चार सौ तैंतालीस नंबर हो गया है। तो नूर मोहम्मद को ढेर सारी बधाइयाँ मेरे तरफ से, ठीक है। और यहाँ पे देखिए और भी मैं दिखा दूँ किनका किनका यहाँ पे अदिति वर्मा जी हैं, इनका मार्क्स शुरू में बोले कि नहीं बढ़ा है, लेकिन बाद में फिर उन्होंने update दिया है यहाँ पे कि सर मेरे हिंदी में पचास में, देखिए यहाँ पे कहाँ चला गया, हाँ, हिंदी में पचास में पाँच नंबर बढ़े हैं और इंग्लिश में पचास नंबर ही शो हो रहा है। तो अदिति जी आपको भी ढेर सारी कंग्रेचुलेशंस। और यहाँ पे आपको बता दें कि इंग्लिश में जो पचास नंबर शो हो रहा है वो भी बढ़ेगा, वो भी बढ़ेगा, ठीक है। वीडियो को पूरा देखिएगा तो आपको समझ में आएगा कैसे बढ़ेगा, ठीक है। यहाँ पे बिहोर दीपक जी बोल रहे हैं Bihar Board scrutiny का रिजल्ट आ गया है सर, इंग्लिश में इकतालीस था अब पैंतालीस हुआ है सर, चार नंबर बढ़ा है इंग्लिश में और मेरा एक सब्जेक्ट में नहीं बढ़ा है। इकोनॉमिक्स में इकोनॉमिक्स में चौवन पहले था और अभी भी है, इकोनॉमिक्स में चेंज नहीं हुआ है। तो आप घबराइए नहीं, बिल्कुल आपका चेंज होगा यहाँ पे, बिल्कुल मैं बताऊंगा कैसे क्या है यहाँ पे। फिर देखिए एमडी फैयाज खान बोल रहे हैं मेरा एक नंबर बढ़ गया है, ठीक है। लालू कुमार बोल रहे हैं मेरा दो नंबर बढ़ा है। और यहाँ पे देखिए कुछ लोग ऐसे भी हैं जो देखिए इन लोगों का कुछ कहा नहीं जा सकता, इन लोगों का देखिए पगला गया है, स्क्रूटनी रिजल्ट नहीं है, सबको पागल बना रहे, सबको पागल नहीं बना रहे, तुम सबसे बड़े गधे हो, ठीक है। उसके बाद देखिए अलका कुमारी जी, भाई आज तक मैंने देखा था कि लड़के ये सब करते हैं, इन्होंने देखिए क्या कमेंट किया है, ठीक है। अलका जी जो आप कमेंट की हैं वो और मैं यूट्यूब पे पढ़ नहीं सकता क्योंकि ये कम्युनिटी गाइडलाइन के ख़िलाफ़ है, तो मैं पढ़ नहीं सकता, लेकिन आपको अपने आप पे शर्म आनी चाहिए, ठीक है, कि आपने ऐसा कमेंट किया है जबकि रिजल्ट सच में आ गया है। तो आप कमेंट करके डिलीट मत कीजिए, डिलीट कर दीजिएगा तो फिर भी यहाँ शो होता रहेगा, ठीक है। चलिए अच्छी बात है। नेक्स्ट मैं आपको ये दिखा दूं, सीधे आपको न्यूज़ पे लेके चलता हूं। चलिए यहाँ पे सीधे मैं आपको न्यूज़ पे ले जा रहा हूं। यहाँ देखिए बारहवीं स्क्रूटनी परिणाम जारी होंगे किस्तों में। अब कल से कल से ये न्यूज़ देखिए सारे यूट्यूब चैनल में छा जाएगा। सबसे पहले मैं ये देख रहा हूँ, सबसे पहले ये न्यूज़ दे रहा हूँ मैं अपने यूट्यूब चैनल पर, तो जल्दी से अभी चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लो। पटना बिहार विद्यालय परीक्षा समिति ने बारहवीं स्क्रूटनी परिणाम जारी शुरू कर दिए हैं, किस्तों में जारी होंगे परिणाम। जी हाँ, किस्तों में। ध्यान दीजिए, छात्र छात्राओं को ऑफिशियल वेबसाइट पर जारी अपने मार्क्स चेक करने होंगे। अगर उनका मार्क्स बढ़ता है या घटता है तो स्क्रूटनी का परिणाम उनका आ गया है। और जिस स्टूडेंट का रिजल्ट पेंडिंग या वेटिंग में आ रहा है वो घबराए नहीं, उनका मार्क्स अपलोड हो जाएगा आने वाले कुछ दिनों में। मैंने सबको कमेंट करके बताया है, प्लीज़ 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 आप घबराए नहीं, टेंशन नहीं लें। अगर आपने कमेंट देखा है तो वहाँ पे देखिएगा, अभी पूरी तरह से स्क्रूटनी का परिणाम जारी नहीं किए गए हैं। बिल्कुल लास्ट तक वीडियो देखिएगा। जो अभी लाइव जुड़ रहे हो वो लाइव सेशन खत्म होने के बाद फिर से वीडियो देख लेना, क्योंकि ये आपको पूरी डिटेल्स दी जा, जा रही है जो कि पूरे यूट्यूबर्स कोई नहीं देगा, सिर्फ बात बनाएगा, ठीक है। यहाँ पर देखिए जिनके मार्क्स नहीं बढ़े हैं तो घबराए नहीं और ना ही मायूस हो, क्योंकि अभी Bihar Board कंपार्टमेंट और स्पेशल परीक्षा के दो मौके दोगी। स्क्रूटनी परिणाम में इस बार काफ़ी छात्रों के मार्क्स बढ़े हैं, बीस, तीस, चालीस, पचास तक मार्क्स इजाफा हुआ है। चालीस का एग्जाम्पल मैंने साफ में सामने दिखा दिया, फिफ्टी वाले अभी तक कोई कमेंट नहीं किए हैं, तो कमेंट आएगा तो वो भी मैं दिखा दूंगा, ठीक है। जिससे छात्र काफ़ी खुश हैं। एक छात्र का कहना है Bihar Board ने उनकी उम्मीद टूटने नहीं दी है, उनका कुल पचास मार्क्स बढ़ा है, जिसका कुल मार्क्स चार सौ दस था, ठीक है, चार सौ दस हो गया है जो पहले तीन सौ साठ था।
यहाँ देखिए 50 50 मार्क्स तक ऐसा कभी नहीं हुआ बिहार बोर्ड में जो इस बार हुआ। मैंने बार बार बोला था चुनाव का फ़ायदा है, आप लोग फ़ायदा उठाओ और स्क्रूटनी करो, स्क्रूटनी करो, स्क्रूटनी करो। उस पर भी बहुत लोग बोल रहे थे कि सर नहीं बढ़ता है, नहीं बढ़ता है। अब देखिए सबका बढ़ रहा है, तो जो नहीं किए होंगे वो बिल्कुल अब पछता रहे होंगे। जिनका नहीं बढ़ा है वो भी टेंशन नहीं लीजिए, उनका बढ़ेगा। ज्ञात हो कि जल्दी कॉलेज में स्नातक नामांकन भी शुरू हो जाएंगे। बिहार बोर्ड ने इसी को देखते हुए स्क्रूटनी परिणाम समय रहते जारी किए हैं ताकि छात्र अपने मनपसंद कॉलेज में नामांकन करा सकें। अब जिनका नहीं हुआ है वो देखिए यहाँ पर उनका न्यूज़ दिया है। हालांकि पूरी तरह से स्क्रूटनी परिणाम 10 जुलाई तक जारी किए जाएंगे। ये बड़ी update है। तो जिनका भाई, जिनका जो भी गर्ल्स, जो भी बॉयज़, जिनका नहीं शो हो रहा है ना मार्क्स, वो घबराए नहीं। नहीं शो होने का मतलब है या आपके जो मार्क्स हैं वो अभी ऐड होने बाकी हैं। एक एक करके 10 दिन का समय लिया गया, 10 दिन तक सबका हो जाएगा। इससे छात्र धैर्य रखें, सभी का परिणाम 10 जुलाई तक जारी कर दिए जाएंगे। छात्र लगातार ऑफिशियल साइट विजिट कर विजिट करते रहें, ठीक है। यानी कि जो भी पेंडिंग का रिजल्ट आ रहा है, वेटिंग रिजल्ट आ रहा है, तो बिल्कुल यहाँ पे घबराए नहीं, ठीक है। पेंडिंग वेटिंग जो आ रहा है, यहाँ पे मैं दिया हूँ, जो भी पेंडिंग वेटिंग आ रहा है वो घबराए नहीं, उनका मार्क्स बढ़कर अपलोड हो जाएगा आने वाले कुछ दिनों में। तो ये वो घबराए नहीं, उनके लिए खुशखबरी है। अगर पेंडिंग है, वेटिंग है, तो इसका मतलब है कि मार्क्स बढ़ेगा भाई। आपका टेंशन क्यों ले रहे हो, टेंशन नहीं लो बिल्कुल। आप छोटे से आप लोग इतने आ, मतलब कि ट्वेल्थ के स्टूडेंट हो गए, कॉलेज में जाने वाले हो और इतना तुरंत में डिप्रेस हो जाते हो, सर क्या करें कैसे करें, ऐसा नहीं होता है यार। देखो जो गलत कमेंट करते हैं ना मुझे मुझे उससे ना घंटा फ़र्क नहीं पड़ता है, ठीक है, मैं बोल दूँ तो, क्योंकि ये लोग ना मवाली हैं एक तरह के, इनको कुछ फ़र्क नहीं पड़ता है, इनके मुंह पे ना वही होता है, मुंह से निकलता है इनके, इनका लैंग्वेज बात करने का तरीका वही, इस घर में भी शायद वही बात करते होंगे। अब यहाँ पे मैं दिखा दूँ कौन सी साइट पे आपको देखना है, मैं सीधे आपको लेके चलता हूँ। तो यहाँ पे फिर से यहाँ पे देख लीजिए इंडिया रिजल्ट, यहाँ पे देख लीजिए एक मिनट, यहाँ पे आपको online B S E B dot in ही सर्च करना है और इस पर आपको क्लिक कर लेना है, ठीक है। तो online B S E B dot in मैंने यहाँ पे टाइप कर लिया है और यहाँ पे मैं सिंपली यहाँ पे क्लिक कर देता हूँ। तो देखिए इस तरह का इंटरफेस आपका सामने खुल जाएगा और इसे मैं थोड़ा सा घुमा देता हूँ तो आप लोगों को क्लियर यहाँ पे दिख पाएगा। यहाँ पे देखिए लिंक वन सामने में शो हो रहा है, link one annual secondary senior secondary examination. मैं थोड़ा जूम कर देता हूँ, ठीक है। इस पर आपको क्लिक करना है, इस पर क्लिक कीजिएगा तो ऐसा इंटरफेस आपके सामने खुलकर आ जाएगा और आपको यहाँ से रोल कोड, रोल नंबर और अपना कैप्चा कोड डाल देना है जो ग्यारह प्लस पाँच सिक्स सिक्सटीन हो रहा है तो वो डाल देना है और व्यू पे क्लिक कर लेना है। ये आपका रिजल्ट खुलकर सामने आ जाएगा मार्कशीट। अगर आप यहाँ से देखना नहीं चाहते हैं, चाहते हैं स्क्रूटनी वाला ही देख लें, तो यहाँ से आपको देखिए सेकेंड लिंक दिख रहा है, scrutiny result annual senior secondary examination 2020, senior वाले पे ही क्लिक कीजिएगा, ठीक है। तो यहाँ पे देखिए लिंक टू पे क्लिक करने के बाद आपको इस तरह का यहाँ पे एप्लीकेशन आईडी और रजिस्ट्रेशन नंबर डालना है, तो वो आप यहाँ से डाल सकते हैं। तो यहाँ से आपको हो सकता है कि आपको रजिस्ट्रेशन नंबर और एप्लीकेशन आईडी याद ना हो, ठीक है, जो ना आपने अप्लाई किया था ना स्क्रूटनी के लिए, वहाँ से आपको एप्लीकेशन आईडी और रजिस्ट्रेशन नंबर मिला होगा, तो वहाँ से आप लॉगिन करके भी डायरेक्ट देख सकते हैं आपका स्क्रूटनी का क्या सुधार हुआ, वो बिल्कुल आपको पूरा दिखा देगा कि स्क्रूटनी में कितने मार्क्स बढ़े हैं नहीं बढ़े हैं। तो मैंने दोनों लिंक यहाँ पे बता दिया है, दोनों आपको online B S E B dot in पर ही देखना है, ठीक है। तो इस वक्त की जो भी बड़ी खबर थी मैंने पूरी डिटेल में समझा दिया है, तो ज़रूर से इस वीडियो को लाइक शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करो। इतना मेहनत कर रहा हूँ क्योंकि पूरे यूट्यूब पे सबसे पहले मैंने ये न्यूज़ दिखाया है, तो इतना तो बनता है यार। मिलते हैं आपसे अगले वीडियो में। Thanks for watching this video.